Hello everyone, welcome back to the channel Enthusiastic Rider. पिछले कुछ टाइम से मेरे यूट्यूब चैनल्स पे, मेरे वीडियोस में बहुत सारे लोग बहुत सारे क्वेश्चंस कर रहे हैं कंटिन्यूसली। तो आज के इस वीडियो में मैं ट्राई करूंगा कि आपके सारे सवालों का मैं जवाब दे सकूं। तो सबसे बड़ा क्वेश्चंस और बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे यूट्यूब चैनल पे आ रहे हैं, मेरे वीडियोस पे आ रहे हैं कि क्या Ford India वापस आएगा। तो मेरा जवाब है यस, Ford India ज़रूर वापस आएगा, 100% वापस आएगा। से मेरा मतलब है कि Ford India में ही है, Ford India से कहीं गया नहीं है। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ उसका पर्टिकुलर मीनिंग है। हमारे सबके पास में है Ford की गाड़ियाँ, Ford की जो कार्स हैं, Ecosport, Figo, Aspire, Endeavour. तो हमारे लिए तो Ford हमारे पास ही है, हमारे लिए Ford कहीं गया ही नहीं अभी तक और ना जाएगा इन फ्यूचर में। तो और जो Ford खरीदने वाले थे Ford की गाड़ियाँ, तो उनके लिए थोड़ा सा लॉस है। बट जो क्वेश्चन है कि क्या Ford India वापस आएगा, तो मैं जवाब दे देता हूँ, हाँ, इंडिया वापस आएगा। और बट उसमें कंडीशन ये है कि जैसे मस्टैंग को वो इंपोर्ट कर रहा है, रेंजर रैप्टर शायद उसको इंपोर्ट करेगा। ऑफिशियली भी Ford ने मेंशन किया था कि रेंजर को भी इंपोर्ट करेगा और उसकी जो ई व्हीकल्स आने वाली हैं उसको भी Ford इंपोर्ट करेगा। और उसके साथ साथ बहुत सारी कार्स जो हैं, जैसे मेरी कुछ टाइम पहले जब ऐसा कुछ न्यूज़ नहीं था Ford India से चली जाएगी, तब मेरी बात हुई थी Ford में, तो उन्होंने मुझे बताया था कि 3 व्हीकल लॉन्च होने वाले हैं। एक लग्जरी सिडान है, एक हाई एंड टॉप एंड गाड़ी है जो कि Ford रेंजर की बात थी, और एक मिड रेंज में Ford Ecosport से एक ऊपर का मॉडल शायद Ford एक्सप्लोरर या एक्सपीडिशन, तो उनमें से लॉन्च होने वाला था। ऐसी मेरी पर्सनली बात हुई थी Ford में, Ford के एम्प्लॉय से, डायरेक्ट Ford से नहीं, Ford के शोरूम में जो एम्प्लॉय हैं उनको जो डिटेल्स पता चली थी उन्होंने मुझे ये बताई थी। तो मोस्ट प्रोबेबली ये गाड़ियाँ इंपोर्ट इंडिया में होंगी। और कुछ टाइम पहले एक Ford फिएस्टा का भी इमेज आ रहा था कि वो भी इंडिया में इंपोर्ट होगी। तो मोस्ट प्रोबेबली कुछ सालों में जब इंडिया से टोटली जो प्रोडक्शन है, अभी जो 30,000 यूनिट्स बनाना है चेन्नई प्लांट में, वो कंप्लीट होने के बाद फिर प्लानिंग कर सकता है Ford की वो गाड़ियाँ इंपोर्ट करें। और अगर वो इंपोर्ट होंगी तो फिर Ford की सर्विस कंटिन्यूसली चालू रहेंगी सालों साल तक। 10 साल का कमिटमेंट Ford ने किया है, बट उसके आगे भी चालू रहेगा फॉर श्योर, उसमें कोई किसी तरह का कोई डाउट नहीं है। तो इसी कारण से मुझे लगता है कि Ford India में कम बैक करेगा और काफ़ी स्ट्रांगली कम बैक करेगा। हालांकि मैन्युफैक्चरिंग नहीं होगी इंडिया में, बट जो हमारी फेवरेट कार है Ford Ecosport, ये देखने को नहीं मिलेंगी। एस्पायर, फीगो, ये सब गाड़ियाँ भी, Endeavor भी, वो भी देखने को नहीं मिलेंगी। न्यू व्हीकल जो है, बाकी जो इम्पोर्ट होंगी गाड़ियाँ वो हमें देखने को मिलती रहेंगी आने वाले कुछ सालों में और फ्यूचर में हमेशा ही।
तो ये रही Ford के कम बैक करने के बाद, तो मैंने इसका जवाब दे दिया है। उसके बाद फिर बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं कि Ford की सर्विस का भी मैंने बता दिया, सर्विस का भी बहुत सारे क्वेश्चंस थे। यस, सर्विस प्रोवाइड होती रहेगी, पार्ट्स भी अवेलेबल होंगे और सर्विस भी एक्सटेंड होती रहेगी। उसके बाद जो क्वेश्चन था कि Ford कार लेने वाले थे, Ford की इको स्पोर्ट लेने वाले थे, तो कौन सी कार लेना, मैंने तो इसके ऊपर एक पर्टिकुलरली वीडियो बनाया हुआ है, मैंने सजेस्ट भी किया है, बट इस वीडियो में शॉर्ट में बोल देता हूँ। अगर आपका बजट है इको स्पोर्ट के आसपास थोड़ा सा ऊपर जाने का, तो XUV 300 आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है कॉम्पैक्ट SUV में। और उसके ऊपर जो मेरी पर्सनल चॉइस है, मैं भी अगर फ्यूचर में इसको तो नहीं बेचूंगा लेकिन दूसरी गाड़ी खरीदना चाहूँगा तो वो थार है ऑफ रोडिंग के लिए। और Endeavor के लिए जो ऑप्शन मैंने बताया था टोयोटा की फॉर्च्यूनर, तो वो एक ऑप्शन रहेगा। तो एक क्वेश्चन और आ रहा है कि Ford Ecosport को, Ford की कोई भी गाड़ियाँ अभी जो हैं, स्पेशली मैं Ford Ecosport की ही बात करूँगा, तो उसको बेचें या फिर नहीं बेचें, सही डिसीजन होगा या नहीं होगा, जो जेन्युइन आंसर है उसे बताइएगा। ऐसा क्वेश्चन आ रहा है मेरे पास, और जो उनके लिए प्रॉफिटेबल हो, ज़्यादा लॉस में ना रहे। तो इसके लिए मैं एक ही चीज़ बोलना चाहूँगा, ये आपकी पर्सनल चॉइस है। मेरा सजेशन यही रहेगा कि अपनी कार को बेचिए मत, क्योंकि किसी कार में कोई प्रॉब्लम आनी ही नहीं है, इन फ्यूचर सर्विस चलती रहेगी। और मुझे लगता है कि Ford Ecosport आपने खरीदी है तो इस हिसाब से तो नहीं खरीदी होगी कि बेचना ही है आपको। कोई भी गाड़ी है आप उसको 5 साल 10 साल तो चलाते ही हैं। इस इको स्पोर्ट जैसी गाड़ी जो है वो जनरली लोग जो है वो ज़्यादा लंबा चलाते हैं, तो बेचने का तुक नहीं है। अगर आप बेच ही रहे हैं तो फिर डिसीज़न आपका है, पर्सनल डिसीज़न है, और उसके बदले आप जो गाड़ी खरीदना चाहें फिर वो खरीद सकते हैं। लेकिन मेरा पर्सनल जो सजेशन है वो Ford Ecosport को ना बेचने का ही मैं सजेस्ट करूँगा। तो ये कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो क्वेश्चंस तो बहुत सारे हैं, लेकिन जो सेलेक्टिव और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो मैंने इस वीडियो में आप लोगों को बताना चाहा कि सारे लोगों का जवाब देना। हालांकि मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई देता हूँ, बट सबको बार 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 वही रिप्लाई करना कभी कभी मेरे लिए भी मुश्किल हो जाता है, तो मैंने एक पर्टिकुलरली वीडियो बना दिया है उसके लिए। तो आप सारे क्वेश्चंस का आंसर इस वीडियो में देख सकते हैं। और जाने से पहले एक ही चीज़ बोलूँगा, wear seat belt and drive safe. Thank you so much guys for watching this video. Keep subscribe Enthusiastic Rider.